हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। मेरे भाई, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि यदि आपने आधार कार्ड के अंदर अपना फ़ोटो को अपडेट किया है, ठीक है, अपना फ़ोटो को अपडेट किया हुआ है, तो मेरे भाई वो कितने दिनों के भीतर अपडेट हो जाएगा और कितने दिनों के भीतर आप जो है इसे डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। तो देखो मेरे भाई, आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे आधार कार्ड का जो ऑफिशियल साइट है, इसके ऊपर मैं आपको लेकर के आ चुका हूँ और यहाँ पे इसके विषय में जानकारी दिया गया है कि आपका जो अपडेट रिक्वेस्ट है फ़ोटो का, वो कितने दिनों के भीतर यहाँ पे कर दिया जाता है। अभी मेरे भाई यहाँ पे आप देख सकते हो जो आधार कार्ड का फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन का सेक्शन बना हुआ है, यहाँ पे मैं आपको लेकर के आ गया हूँ। और यहाँ पे अगर हम स्क्रॉल करते हुए नीचे आते हैं तो यहाँ पे जो ग्यारहवां नंबर पॉइंट है, इसमें बताया गया आपका अपडेशन रिक्वेस्ट के विषय में, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे लिखा हुआ है how much time does it take to get an updation in Aadhaar, यानी कि आधार कार्ड का जो अपडेशन प्रोसेस है इसमें टोटल कितना समय जो है वो लगता है, ठीक है। अब देखो इसका आंसर भी यहीं पे दिया गया है। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें इसका आंसर जो है वो मिल जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए, जैसे क्लिक करते हैं इसका आंसर हमें देखने को मिल जाता है और यहाँ पे लिख करके आ चुका है normally 90% of the update request is completed within 30 days, यानी कि सामान्यतः जो है वो 90% अपडेट रिक्वेस्ट है वो 30 दिनों के भीतर भीतर कंप्लीट हो जाता है, ठीक है। अब देखिए इसका कहने का मतलब क्या है। इसका कहने का मतलब ये हुआ मेरे भाई कि अगर 100 लोग अपडेट कराते हैं ना, तो उसमें से 90 लोगों का यहाँ पे 30 दिनों के भीतर भीतर अपडेट कर दिया जाता है। वहीं 10% लोग ऐसे ही ऐसे भी होते हैं जिनका अपडेट रिक्वेस्ट को कैंसिल किया जाता है और उनके पीछे का रीज़न ये होता है कि जब वो अपना आधार कार्ड में फ़ोटो अपडेट करवा रहे होते हैं तो उनका जो सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स है, जैसे कि पैन कार्ड हो गया, वोटर आईडी कार्ड हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, ठीक है, ये सब जो यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देते हैं वो उनमें कुछ गड़बड़ी हो पाई जाती है, जिसके कारण से यहाँ पे उनका अपडेट रिक्वेस्ट को कैंसिल कर दिया जाता है, ठीक है। एक रीज़न ये मेन रहा और एक रीज़न ये रहता है कि जब अपना आधार कार्ड का फॉर्म को आप फिलअप करते हो, वहाँ पे भी अगर आप गलत तरीके से फॉर्म को भरते हो तो भी आपका आधार कार्ड का अपडेट रिक्वेस्ट जो है वो कैंसिल कर दिया जाता है। ऐसा इसलिए होता है मेरे भाई क्योंकि जो आधार कार्ड के ऑपरेटर्स होते हैं उनको आपसे कोई लेना देना नहीं है, आप कैसे फॉर्म भरे हो, आप कौन सा सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स दिए हो, उसमें डेटा सही है या फिर गलत है, उनसे उनका कोई लेना देना नहीं रहता है। आप जो भर के देते हो, जो आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स देते हो जैसे पैन कार्ड ये सब, ठीक है, तो वो सिंपली अपलोड कर देते हैं, ठीक है। अपलोड कर देने के बाद जब उसका आंतरिक मूल्यांकन होता है, आंतरिक जांच पड़ताल किया जाता है, ठीक है, वैलिडेशन स्टेज वैलिडेशन स्टेज पे वो पहुंचता है तो वहाँ पे जाकर के फिर वो रिजेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है। तो इन बातों का आपको ध्यान में रखनी होती है कि जो आप सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट्स दे रहे हो, ठीक है, वो आपका सही सही हो और साथ में जो आपने आधार कार्ड का फॉर्म भरा हो वो आपका सही से भरा हुआ हो, ठीक है। तो सामान्यतः तीस दिनों के भीतर वो अपडेट कर दिए जाते हैं।
लेकिन एक बात और आपको ध्यान रखना है कि ये जो अपडेट रिक्वेस्ट दिया गया है ये आपका मैक्सिमम समय सीमा है, ठीक है, अधिकतम समय सीमा तीस दिनों का है मेरे भाई। इसका मिनिमम समय सीमा कुछ भी नहीं है। आप इसका स्टेटस को चेक करते रहना, क्योंकि कभी-कभी ये जो है वो 24 घंटे के भीतर भी अपडेट हो जाता है और कभी जो है वो सात दिन का भी समय लग सकता है, कभी यहाँ पे पंद्रह दिनों का भी समय लग सकता है। कोई इसका फिक्स शेड्यूल नहीं होता है, ठीक है। लेकिन अधिकतम तीस दिन है, तीस दिन से ज़्यादा का समय आपको नहीं लगेगा, ठीक है। ये आप गांठ बांध के रख लो कि तीस दिनों से ज़्यादा का समय नहीं लगेगा। एक बात और आप जान लो मेरे भाई, देखो आधार कार्ड में आप अपडेट करवाते हो ना तो बाई पोस्ट डाकिया के माध्यम से आपके घर तक नया आधार कार्ड बन करके नहीं भेजा जाता है, ठीक है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है कि आप अपडेट कराते हो, कोई भी डेटा को आप अपडेट करवाओगे तो वो आपके घर तक डिलीवर नहीं किया जाएगा, ठीक है, नया बन करके। आपको सिंपली वहाँ पे आपको अपने आधार को डाउनलोड करना होगा और इसे प्रिंट आउट करवा करके रखना होगा, ठीक है। तो ये भी बात आपको ध्यान में रख लेनी है। और ये आप ध्यान में रखो मेरे भाई कि दो ही केस में आपका नया आधार कार्ड आपके घर तक आता है। सबसे पहला ये कि आपने अगर पीवीसी आधार कार्ड ऑर्डर किया हुआ है, ठीक है, पचास रुपया के पेमेंट करके पीवीसी आधार कार्ड को ऑर्डर किया हुआ है तो वो आपके घर तक डिलीवर करेगा। और दूसरा केस ये है कि नया आप आधार कार्ड बनाते हो, नया आधार कार्ड, ठीक है, फ्रेश नया आधार कार्ड बनाते हो तो ही आपके घर तक वो डिलीवर होता है। बाकी आप आधार कार्ड में कोई भी डेटा अपडेट कराते हो, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, नाम, जन्मतिथि, पता, ठीक है, फ़ोटो, बायोमेट्रिक, किसी भी प्रकार का कोई भी डेटा को अपडेट कराते हो तो वो आपके घर तक नहीं पहुंचता है नया बन करके, ठीक है। आशा करता हूँ आपको मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया है। किसी भी प्रकार का कोई भी क्वेरीज हो, किसी भी प्रकार के कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स पे पूछ सकते हो। बाकी मेरे भाई यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक वीडियो पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।